आपको कितना रुपीस कब और कहां से आपके अकाउंट में रिसीव हुआ है, ये सब कुछ आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपना अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके अकाउंट नंबर के साथ उनका मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, तो ऐसे में वो लोग अपने मोबाइल फ़ोन से अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक नहीं कर पाते हैं।
हो।
तो आज मैं आपको बताऊँगा कि आप लोग सिर्फ अपने अकाउंट नंबर से अपना बैलेंस घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना वीडियो लंबी किए। तो अपने मोबाइल फ़ोन से किसी भी बैंक अकाउंट का यानी अकाउंट का पैसा पता करने के लिए आपको अपने फ़ोन में गूगल को ओपन करना है या फिर क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। चलिए हम ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सर्च बार पे टाइप करेंगे पी एफ एम एस, ठीक है। इतना आप सिंपल यहाँ पे गूगल पे लिख के सर्च करेंगे और जैसे आप लिख के सर्च कर दे तो फर्स्ट नंबर पे आपको वेबसाइट मिलेगी पी एफ एम एस, ठीक है। तो आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग क्लिक कर दे देख लेना है ना।
लोग तो
और उसके बाद में आपको आना है नीचे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा नो योर पेमेंट का, ये आप लोग देख सकते हो। तो आपको सिंपल यहाँ पे नो योर पेमेंट वाले ऑप्शन पे टच कर देना है। और जैसे आप लोग टच कर देते हो यहाँ पे दोस्तों आपसे कुछ डिटेल पूछेगा, पेमेंट बाय अकाउंट नंबर, यहाँ पे आपको अपना अकाउंट नंबर इंटर करना है और आप अपने अकाउंट नंबर से अपने बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हैं कहाँ से पैसा आपको रिसीव हुआ है।
और
तो आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना बैंक नेम सेलेक्ट करना है। जैसे कि मेरा बैंक है बैंक ऑफ इंडिया, तो हम यहाँ पे सर्च करा, अभी आ चुका है, हमने क्लिक करा। तो ऐसे करके आपका जो भी बैंक है सबसे पहले आप यहाँ पे अपने बैंक का नेम डालेंगे। उसके बाद में आपका जो अकाउंट नंबर है यहाँ पे आप अकाउंट नंबर डालेंगे जो आपके पासबुक पे लिखा है। एंड उसके बाद में जो आपका अकाउंट नंबर है सेम उसी अकाउंट नंबर को यहाँ पे नीचे डालेंगे। और उसके बाद में यहाँ पे जो कैप्चा कोड होगा यहाँ पे मतलब ये जो लिखे होंगे जो अंक आप यहाँ पे एंटर करेंगे। चलिए हम फटाफट से अकाउंट नंबर इंटर करते हैं, फिर हम आपको बताते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हमने यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर इंटर कर दिया हूँ। उसके बाद में कैप्चा कोड में जो कुछ भी लिखा होगा यहाँ पे सेम उसी को यहाँ पे इंटर करना है। तो हम यहाँ पे स्मॉल लेटर में A and double seven E और उसके बाद में जीरो एट, तो ऐसे करके जो भी कैप्चा होगा इंटर करना। मैं आपको फिर से बता देता हूँ, पहले आप अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करेंगे, कौन सा बैंक है आपका, उसके बाद में अपना अकाउंट नंबर, उसी अकाउंट नंबर को कैप्चा कोड डालेंगे। उसके बाद में नीचे आप सर्च वाले ऑप्शन पे टाइप कर देंगे। जैसे ही आप लोग सर्च पे क्लिक करते हो यहाँ पे दोस्तों आपके अकाउंट नंबर की सारी डिटेल यहाँ पे निकल आएगी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो हमने यहाँ पे दोस्तों सिक्योरिटी रीजन के लिए हाइड कर दिया हूँ, तो आपको दिख नहीं रहा होगा, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों मेरे को एक बार पेमेंट रिसीव हुआ है पीएम किसान योजना की तरफ से, है ना, दो हज़ार रुपीज़ जो किसानों को मिलता है वो रिसीव हुआ है। और यहाँ पे एक और, और यहाँ पे दोस्तों और एक पेमेंट है जो जनधन खाते में जो पैसा रिसीव हुए हैं, यहाँ पे दोस्तों आप लोग सकते हो पाँच सौ रुपीज़ इसका ट्रांजेक्शन है।
ओके, तो ऐसे करके जो जो मेरे को जो है सरकार तरफ से मेरे को जो पैसा रिसीव हुआ गवर्नमेंट की तरफ से, यहाँ पे सारा कुछ दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे और मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे आपको सिर्फ वही दिखेगा जो पैसा आपको सरकार की तरफ से यानी गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगा। मतलब कि अगर आप कहीं से पैसा ट्रांसफ़र कराए होंगे आप अपने पे तो आपको वो नहीं दिखेगा। जो पैसा आपको गवर्नमेंट सरकार की तरफ से आपको कोई भी मतलब योजना के तहत अगर आपके बैंक में पैसे रिसीव होते हैं तो वो सभी ट्रांजैक्शन यहाँ पे आपको दिखेगा और आप लोग देख सकते हो कि कब आपको कितना रुपीज़ रिसीव हुआ है। यहाँ पे सिर्फ आप इत-, इतना ही चेक कर सकते हो कि आपको क-, किस योजना के तहत गवर्नमेंट की तरफ से आपको कितना रुपीज़ रिसीव हुआ है, ये सब कुछ आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आप लोग अपना, अ, किसान का पैसा अगर आप लोग चेक करना चाहते हो या फिर आप सरकारी, अ, कोई भी अगर आपको गवर्नमेंट योजना के तहत आपको पेमेंट रिसीव हो रहा है तो आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन दिखाएगा, आपको ये पता चल जाएगा कि आपको इतना रुपीज़ रिसीव हुआ है, ठीक है।
ठीक है।
अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हो आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन से ऑनलाइन। उम्मीद करूंगा दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और मैं आपसे मिलूंगा ऐसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।